असलाम्रीकूम गेरवन कैसे आप सब लोग मैं आप लोगों की इस्सामियाद की टीचर तिल्फ स्पूल अप टुमारो सिटी केंपस बलवागा आज हम लोग लेक्चर नुम्बर साथ शुरू करने जा रहे हैं और उससे पहले हम कल वड़ा लेक्चर रिवाइस करेंगे खर शुость करेंगे आप लोग मुझे बताएंगे कि हमने क्या पढ़ा था कि मुद्आ था हम लोगों ने सबक अल्ला के नाम उशुरू किया और हमने बोला था कि आल्लत अल्फ की नाम बहुत खुực सूरात हैं निया और उन नामों को हमने अस्तिमावल हुसना कहा तो यहां तक याद है ग्रीट वन को हुम् वेरी गुड तो प्यारे बच्चों हमने आज अल्ला ताला के कुछ नाम पढ़ने हैं और उनके माईनी पढ़ने हैं अब सबसे पहले देखें यहां पर मैंने क्या लिख्या है अर्रह्मान अर्रह्मान का क्या मतलब होता है हम् वेरी गुड सबसे बड़ा महर्बान इसके बाद अल्ला ताला का दूसरा नाम है अर्रहीम उसका क्या मतलब होता है अर्रह्मानों सबसे बड़ा महर्बान अर्रहीमों नहायत रहम करने हो और प्यारे बच्चों अगला नाम है अल्मालिकु अब अल्मालिकों के नाम से ही जाहिर हो रहा है प्यारे बच्चों पता है किसी को वेरी गूड मालिकों मतलब हमारा मालिक बादशा तो प्यारे बच्चों हमने क्या पढ़ा हमें पढ़ा कि अर्रह्मानु उल्ला का एक नाम है उसका मतलब होता है सबसे बड़ा है अर्रहीमो भी अल्ला के एक नाम है और उसका मतलब होता है नहायत रह्म करने वाला अलमाली को भी अल्ला ताला का नाम है उसका मतलब है बादशाह प्यारे बुच्छों आपने इसको रफ रिजिस्टर पर प्रेक्टिस करना है और उसके बाद आप लोगों ने अपने बुक्स खुल लें किताबें खुलने के बाद सफ़ा नमबर साथ खुलेंगे यहां पर डेट और दिन लिखें दिन और तारीख लिखेंगे उसके बाद यहां देखिए अर्रह्मानों सबसे बड़ा महरबान है हमने क्या पड़ा हमने हम इन पांच नमों को याद करेंगे आज आप लोगों ने क आपने इसको तीन-चार दफ़ा रिवाइस करके याद करके मामा को सुनाना है और उसके बाद आप लोगों ने सफ़ा नमबर आठ को यहां पर दिन और तारीख लिखनी है और उसके बाद मैंने कुछ सब आप बचों को कहा था सब बचों को कि असमा और रुसना का एक चार नां कि अलिए विघ्शए अलागाक सब नाम बहुत हैं नाम बहूंत भूट आलां बहुत हैं बहुत सरा कि स हैं मेरे दूसरा है अल़ाज नाम है नहीं लोनीनावे जह यह एक से ऐस तो आपन्च है तो अभी हमने पढ़ा यहां अगर आप लोग देखें अल्लत अल्ला के कितने नाम है निन्यानमे तो हम यहाँ पर निन्यानमे को तिक करें अस्मा उलुसना क्याते हैं अल्लत अल्ला की जात को अल्लत अल्ला की सिपात को ये अल्लत अल्ला की नामों को इसके बाद आप लोग अपनी नोट बुक्स को लेंगे और दिल लिखेंगे तारीफ लिखेंगे घर के काम को ठिकरेंगे और रहन है इमला पहला लफ्स है नहरबान दूसरा लफ्स है नहाय और आखरी लफ्स है बादशाओ आपने इसकी पूरे सफे पर मश्क करनी है और उसके बाद इसको रफ रिजिस्टर पर राइट करना है जबानी और अपनी मामा को इसका टेस्ट देना है तो अल्लहाफीज स्टुडेंट्स इंशाला कल्बे को